नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
महिला आरक्षण विधेयक को Jharkhand की महिला सांसदों और विधायकों ने बताया ऐतिहासिक। संसद के नए भवन में ऐतिहासिक महिला आरक्षण विधेयक पेश किया गया। इस बिल को नारी शक्ति वंदन अधिनियम नाम दिया गया। इस बिल को कानूनी मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने लोकसभा में पेश किया। इस बिल पर बुधवार को लोकसभा में सुबह ग्यारह बजे से चर्चा होगी। बता दें, प्रधानमंत्री ने कहा है कि यह बिल महिलाओं को और सशक्त करेगा। महिला आरक्षण बिल के पेश होने पर Jharkhand की महिला सांसदों और विधायकों ने खुशी जताई है। राज्यसभा की सांसद और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता महुआ मांझी ने महिला आरक्षण विधेयक पेश किए जाने पर खुशी जताई और इस बिल को ऐतिहासिक बताया। उन्होंने कहा है कि इस विधेयक का महिलाएं वर्षों से इंतजार कर रही थी। मैंने खुद कई बार इस बिल को लाने के लिए राज्यसभा में आवाज़ उठाई थी। इस बिल से सभी पार्टियों की महिलाओं में खुशी है, लेकिन अभी जैसा सूचना आ रहा है कि 2024 के चुनाव में महिलाओं को इसका लाभ नहीं मिल पाएगा। उन्हें परिसीमन और जनगणना तक इंतजार करना होगा। इससे उनका उत्साह टूटा है। आदिवासियों को लेकर Cm Hemant बोले, आदिवासी 12 करोड़ लेकिन जनगणना में कॉलम तक नहीं। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि भारत के लिए सामाजिक सुरक्षा का विषय बहुत मायने रखता है। नई दिल्ली में आयोजित इंडिया फॉर सोशल जस्टिस के दूसरे राष्ट्रीय सम्मेलन में Ranchi से ऑनलाइन जुड़े मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा कि देश में आदिवासियों की आबादी 12 करोड़ है, लेकिन जनगणना में उनके लिए कॉलम तक नहीं होना दुर्भाग्यपूर्ण है। उन्होंने कहा है कि पहचान और प्रतिनिधित्व दो अहम विषय हैं और दिसोम गुरु शिबू सोरेन ने इसके लिए अपना बचपन, जवानी, बुढ़ापा सब कुछ न्यौछावर किया है। शिबू सोरेन आदिवासी नेता के रूप में देश के पहले व्यक्ति होंगे जिन्होंने इतना लंबा संघर्ष करने के बाद अपना एक जगह बनाया। व्यापक गरीबी, शोषण और समाज पर हो रहे चौतरफा हमले के बीच यह मुकाम हासिल करने में एक उम्र कट जाती है। इससे समझा जा सकता है कि एक व्यक्ति के लिए खुद की पहचान और प्रतिनिधित्व की लड़ाई में पूरी उम्र कट जाती है तो पूरे समाज को आगे आने में कितना वक्त लगेगा। आज भी आदिवासी समाज को देश के अंदर कोई जगह नहीं है। यह दुर्भाग्य है कि देश के लगभग 12 करोड़ आदिवासी समूह के लिए जनगणना में कोई स्थान नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर हाई कोर्ट में गुहार लगाने की तैयारी में Cm Hemant. सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अब Cm Hemant सोरेन की लीगल टीम आगे कदम उठाने के लिए मंथन कर रही है। संभावना जताई जा रही है कि इस मामले में गुरुवार तक हाई कोर्ट में रिट दाखिल किया जाएगा। बता दें, ईडी समन मामले में सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिलने के बाद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की मुश्किलें बढ़ गई है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर इस मामले में हाई कोर्ट में रिट याचिका दाखिल करने के लिए सीएम की लीगल टीम ने मंथन शुरू कर दी है। गुरुवार तक इस मामले में हाई कोर्ट में रिट याचिका दाखिल किए जाने की संभावना जताई जा रही है।
ट्रेन रद्द का आदेश वापस, कुर्मी आंदोलनकारी अड़े। कोलकाता हाई कोर्ट के आदेश के बाद रेलवे ने तिरसठ ट्रेनों को रद्द करने की अधिसूचना वापस ले ली है। कुर्मी समुदाय की ओर से 20 सितंबर से घोषित अनिश्चितकालीन रेल रोको आंदोलन को देखते हुए रेलवे ने यह अधिसूचना जारी की थी। इनमें रांची रेल मार्ग की 10, धनबाद रेल मार्ग की 20 और जमशेदपुर होकर गुजरने वाली 33 ट्रेनें शामिल थी। इसके अलावा कुछ ट्रेनों का रूट डाइवर्ट भी किया गया था। कोलकाता हाईकोर्ट ने कुर्मी समुदाय के आंदोलन को असंवैधानिक करार देते हुए कहा है कि आम लोगों को परेशान करने वाले आंदोलन को अनुमति नहीं दी जा सकती। दूसरी तरफ आंदोलनकारी टोटेमिक कुर्मी विकास मोर्चा ने कोलकाता हाईकोर्ट के आदेश के बावजूद Jharkhand में रेल रोको आंदोलन को जारी रखने का ऐलान किया है। देश में आदिवासियों दलितों को नाम मात्र की सामाजिक सुरक्षा, Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि भारत में सामाजिक सुरक्षा का मसला आज़ादी इतने समय बाद भी कहीं न कहीं अधूरा दिखाई दे रहा है। ये बातें उन्होंने नई दिल्ली में मंगलवार को आयोजित इंडिया फॉर सोशल जस्टिस के दूसरे राष्ट्रीय सम्मेलन में रांची से ऑनलाइन जुड़े हुए कही। उन्होंने कहा है कि हमारे पूर्वजों और संविधान निर्माता ने सामाजिक सुरक्षा की जैसी परिकल्पना की थी, वह आज खास तौर पर पिछड़ा अल्पसंख्यक वर्ग, विशेषकर आदिवासी दलित के लिए नाम मात्र के लिए है। इन वर्गों को सामाजिक न्याय सुनिश्चित होना जरूरी है। पहचान और प्रतिनिधित्व के बगैर सामाजिक न्याय की परिकल्पना भी बहुत श्रेय नहीं होगी। Cm Hemant ने कहा है कि यह दुर्भाग्य है कि आज भी देश के लगभग 12 करोड़ आदिवासी समूह के लिए जनगणना में कोई स्थान नहीं है। राज्य में डेंगू से पांचवी मौत, छियालीस नए मरीज। राज्य में मंगलवार को डेंगू से एक और मौत हो गई है। राज्य में डेंगू से मौत का यह पांचवा मामला है। सभी लोग जमशेदपुर के रहने वाले थे। वहीं मंगलवार को राज्य में कुल छियालीस डेंगू के नए मरीज मिले हैं। राज्य भर में मंगलवार को डेंगू के छिहत्तर संदिग्ध मरीज मिले हैं, जिनमें से चौहत्तर लोगों ने जांच कराई है। इनमें से छियालीस में डेंगू की पुष्टि हुई। बता दें, Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम में सबसे ज़्यादा डेंगू के छत्तीस मरीज मिले। वहीं राजधानी रांची में डेंगू के पंद्रह संदिग्ध ने अपनी जांच कराई, इनमें से एक में डेंगू की पुष्टि हुई है। चतरा में भी एक, धनबाद में डेंगू के पाँच, खूंटी में तीन नए मरीज मिले हैं। इसके अलावा चिकनगुनिया के भी छियानवे संदिग्ध मरीज मिले हैं, जिनमें से बावन मरीजों ने जांच कराई, जिनमें चार मरीज पॉजिटिव मिले हैं। Jharkhand विधानसभा में 27 सीटें होंगी आरक्षित। नारी शक्ति वंदन विधेयक लोकसभा में पेश हो गया है। बुधवार को इस पर चर्चा होगी। विधेयक के कानून बनने की प्रक्रिया अभी बाकी है, लेकिन इस विधेयक को लेकर सूबे की सियासत में सरगर्मी बढ़ गई है। जनसंख्या के लिहाज से प्रदेश की राजनीति में महिलाओं का प्रतिनिधित्व कम है।
कमोवेश प्रमुख राजनीतिक दलों में भी यही स्थिति है। राजनीतिक विशेषज्ञों का कहना है कि महिला आरक्षण को लेकर कानून बनने के बाद Jharkhand की राजनीतिक तस्वीर में बदलाव जरूर होगा। Jharkhand राज्य विधानसभा में सत्ताईस सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होगी। सभी दलों को शामिल कर ले तो पांचवी विधानसभा में केवल बारह महिला विधायक है। राज्य में निर्वाचित विधायकों की कुल संख्या इक्यासी है। बता दें, नए परिसीमन के बाद महिला आरक्षण लागू होने पर Jharkhand विधानसभा में आरक्षित सीटों की संख्या स्वाभाविक रूप से बढ़ जाएगी। Hemant का राजनीतिक कद बढ़ने से भाजपा परेशान। जेएमएम झामुमो के महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने मंगलवार को पार्टी कैंप के कार्यालय में पत्रकार वार्ता के दौरान कहा है कि मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को इंडिया गठबंधन की समन्वय समिति का सदस्य बनाए जाने और उनका लगातार राजनीतिक कद बढ़ता देखकर भाजपा बौखला गई है। बौखलाहट में अनाप शनाप आरोप मुख्यमंत्री सोरेन पर लग रही है। भाजपा को Jharkhand से भगाने का रास्ता नहीं सूझ रहा। सुप्रियो ने कहा है कि भाजपा Jharkhand की सरकार को अस्थिर, राज्य में अशांति फैलाने का षड्यंत्र रच रही है और मुख्यमंत्री पर भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता शहीद जफर इस्लाम की ओर से लगाए गए तथ्यहीन आरोप से यह साबित होता है कि भाजपा बौखलाहट में ऐसा कर रही है। संसाधन के अभाव में बदहाल हुआ सीएम स्कूल, घर भेजे गए बच्चे। Jharkhand सरकार ने बड़े ही तामझाम से अस्सी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन किया था। कुछ ही दिन बीतने के बाद स्कूलों की स्थिति खराब होती जा रही है। कहीं सुविधाओं का घोर अभाव है तो कहीं हॉस्टल पर दूसरे का कब्जा हो गया है। एक ओर जहां राज्य सरकार पंचायत स्तर पर पाँच हज़ार स्कूल ऑफ एक्सीलेंस खोलने की तैयारी में है, वहीं दूसरी ओर पिछले दिनों खोले गए अस्सी स्कूलों में आज भी संसाधन का घोर अभाव है। क्लासरूम से लेकर छात्रावास तक में विद्यार्थियों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बगैर संसाधन के जैसे तैसे चल रहे Ranchi के जिला स्कूल स्थित सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में अव्यवस्था का आलम यह है कि न तो क्लासरूम अपना है और न ही छात्रों को रहने के लिए छात्रावास। स्कूल परिसर में बन रहा स्कूल भवन अभी तक पूर्ण नहीं होने की वजह से पुराने जिला स्कूल भवन में क्लास जैसे तैसे चल रहा है। पिछले दिनों आग लगने के कारण क्लासरूम के क्षतिग्रस्त होने से वर्तमान समय में छात्रों को भारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। स्कूल प्रबंधन द्वारा वैकल्पिक व्यवस्था के तहत स्कूल कैंपस के बाहर दूसरे कार्यों के लिए बने कल्याण विभाग के बिल्डिंग में छात्रों का क्लास लिया जा रहा है। कुर्मी समाज के 20 सितंबर से रेल चक्का जाम को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। एसटी का दर्जा देने समेत अन्य मांगों को लेकर कुर्मी समाज 20 सितंबर से रेल चक्का जाम करेगा। इसके आंदोलन को देखते हुए विधि व्यवस्था बनाए रखने को लेकर जिला प्रशासन ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। बता दें, कुर्मी विकास मोर्चा के 20 सितंबर से अनिश्चित काल के लिए रेल टेक्का रेल चक्का जाम आंदोलन के दौरान विधि व्यवस्था एवं सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने को लेकर Ranchi के उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी राहुल कुमार सिन्हा एवं एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने मंगलवार को संयुक्त आदेश जारी किया है। इधर Ranchi सदर के अनुमंडल दंडाधिकारी द्वारा अगले आदेश तक धारा 144 Ranchi के संपूर्ण सिल्ली अंचल क्षेत्र में लागू कर दी गई है। Ranchi के मुरी रेलवे स्टेशन पर सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए हैं। धन्यवाद।